ओम शांति। आज हम Patrapushp में त्रिमूर्ति दादियों के amritvachan में हमारी अति मीठी अति प्यारी दादी प्रकाशमणि जी के amritvachan सुनेंगे। और विशेष रूप से ये August का महीना और 25 August का दिन हमारी दादी का स्मृति दिवस है। दादी ने इसी दिन संपूर्णता को प्राप्त किया था और दादी का जीवन चरित्र हमारे सामने एक बहुत सुंदर उदाहरण प्रस्तुत करता है। कैसे दादी ने सभी को प्यार, पालना, सहयोग, शक्ति, गुण सब कुछ भरते हुए, एक माँ की ममता लुटाते हुए, सारे यज्ञ को एक सूत्र एक धागे में पिरोते हुए यज्ञ का बहुत सुंदर संचालन भी किया और विस्तार भी किया। सेवाओं को बहुत बेहद में लेकर गई दादी। तो सुनते हैं आज दादी प्रकाशमणि जी की अनमोल शिक्षाएं। व्यर्थ से बचना है तो ईर्ष्या मुक्त बनो। व्यर्थ से बचना है तो ईर्ष्या मुक्त बनो। और ये जो दादी जी ने शिक्षाएं दी है, ये क्लास विशेष रूप से कुमारियों के प्रति उच्चारी गई है। दादी जी कहती हैं, कुमारियों के मन में कई बार जो ये संकल्प चलता है कि जीवन का सौदा है, मालूम नहीं जीवन चल पाएगी या नहीं, मालूम नहीं मेरा भविष्य उज्जवल रहेगा, सोच समझ कर कदम लेना चाहिए, है ना। ये ख्याल कुमारियों के मन में आते ना, पता नहीं बाबा को जीवन देने के बाद मैं बाबा की बनकर पूरा जीवन रह पाऊंगी या नहीं, ये सौदा कर पाऊंगी या नहीं। सोच समझ कर कदम लेना चाहिए। पता नहीं जीवन का कैसा मोड़ आए, वह शादी तो क्या करनी, शादी तो बर्बादी है। बाबा का बनकर रहे तो ठीक है, परंतु, परंतु आ जाता है ना बीच में, परंतु पता नहीं मेरे संस्कार किस तरह के हों, दूसरे के किस तरह के हों। सर्विस में कदम रखें, सफलता ना मिले तो। ये भी जानती है कुमारियां कि बाबा का बनकर रहना सबसे अच्छा जीवन है, लेकिन अंदर संकल्प क्या चलता है, मैं इस परिवार में सबके संकल्पों में, सबके संस्कारों में, हाँ, तालमेल करके चल पाऊंगी या नहीं, एडजस्ट हो पाऊंगी या नहीं। ऐसा ना हो इस दुनिया से भी जाएं और उस दुनिया से भी जाएं। दादियां तो कहेंगी तुम्हें Brahma Kumaris बनना है, वो तो ठीक है, Brahma Kumaris तो ठीक, परंतु, ये परंतु बीच में आ जाता है, परंतु अपने पांव पर तो खड़ा रहना चाहिए, कोई का बोझ नहीं बनना चाहिए।
मैं सेंटर पर रहूं, कभी कुछ चाहिए फिर मांगू, ये तो मेरे से नहीं होगा, है ना। अपनी ज़रूरतें जो हमें पूरी करनी है तो कुमारियों के मन में संकल्प आता है मेरे हाथ में पैसा हो, मैं अपने पैरों पे खड़ी रहूं, तो किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं होगी। किसी के दान से मैं खुद की जीवन कैसे पालूंगी, है ना। अंदर में ये अभिमान होता है ना कि मुझे किसी से मांगना नहीं है, लेकिन ये भूल जाते हैं कि हमारी पालना कोई बहनें या कोई सेंटर नहीं, स्वयं भगवान करता है। तो इसलिए सोचते हैं मैं अपना जीवन कैसे पालूंगी, दूसरों के दान से मैं रोटी खाऊं ये तो मेरे से नहीं हो सकता। मैं कमाऊंगी तो धन तो लग जाएगा, पता नहीं सेंटर पर रहूं फिर आपस में ना बने, बैठकर मन खराब करूं, इससे तो दूर बाज खुशबाज रहना ही ठीक है। कम से कम परतंत्र तो नहीं रहूंगी, स्वतंत्र रहना ठीक है। बाबा को ही तो याद करना है, बाबा की मुरली ही तो सुननी है। बाकी ये सर्विस में रहना, झंझटों में आना, इससे तो अपने को न्यारा रखना ही ठीक है। ये सब संकल्पों में विशेष कुमारियां उलझती है, दादी कहती है, है ना। सेंटर पर जाना, उन झंझटों में पड़ना कि सबसे तालमेल बनाओ, सबके साथ एडजस्ट करो, सेवाओं में हम कदम उठाएंगे और सफलता मिले ना मिले वो भी पता नहीं, इससे तो अपने आप को न्यारा प्यारा रखना अच्छा है। सोचते हैं कि हम बाबा की मुरली तो कहीं से भी सुन सकते हैं, सेंटर पर तो हम जाकर वापस भी आ सकते हैं, है ना। योग ही तो करना है, तो ऐसे सोचकर मन में संकल्प करते हैं। अच्छा, उसके बाद क्या संकल्प आते हैं? बाबा कहते हैं न्यारे रहेंगे तो प्यारे बनेंगे, इससे ही आपे ही प्यारी बन जाऊंगी। न्यारा किसको समझ रहे? बाबा जो कह रहा है उस अर्थ को ना समझकर अपने मन से कोई अर्थ बना लिया। बाबा ही तो कहता है न्यारा प्यारा रहो, चलो मैं न्यारी प्यारी रहूंगी तो सबकी लाडली भी बन जाऊंगी, अपने आप ही बाबा की प्यारी बन जाऊंगी। अपनी शान में रहना चाहिए। आज की दुनिया में तो पैसे के सिवाय कुछ भी नहीं है, लोग भी पैसे की इज्जत करते हैं। मैं ब्रह्मा कुमारी तो बनी, लेकिन पैसा होगा तो इज्जत तो मिलेगी। ये संकल्प चलते हैं, इसीलिए कमाना ठीक है। बहुत है जो ऐसी भाषा बोलती है। अब दादी सुनाती है, ऐसी बहुत कुमारियां हैं जो इस तरह की भाषा बोलती है। मैं भी कहती हूँ बिल्कुल ठीक है, सही बात है, लेकिन प्रवृत्ति वालों के लिए तो बाबा ने कहा है तुम दोनों को निभाओ। कुमारियों को किस मुरली में कहा? वो मुरली तो मैंने कभी सुनी नहीं। दादी कहते ऐसी कोई मुरली नहीं चली है जिसमें बाबा ने ये कहा है कि तुम्हें नौकरी भी करना है और सेंटर भी संभालना है।
प्रवृत्ति वालों के लिए बाबा ने ये कहा है। बाबा हमें कहते बच्चे, godly student life is the best. इस लाइफ के चार सब्जेक्ट हैं, तो अपने आप से पूछो, मेरी चारों सब्जेक्ट ठीक है? मेरी बुद्धि ज्ञान में रमण करती है? मेरे में नॉलेज की इतनी शक्ति है जो कोई कैसा भी प्रश्न करे मैं उसका उत्तर ठीक दे सकूं। मैं किसी बात में स्वयं उलझी हुई तो नहीं हूँ। मुझे हर पॉइंट को स्पष्ट करने की युक्ति आती है। फिर दूसरी सब्जेक्ट जो निरंतर योगी की है, उस योग का आनंद अनुभव किया है। ज्ञान की सब्जेक्ट को भी चेक करो, दूसरा योग की सब्जेक्ट को चेक करो कि बाबा की याद में उड़ने का दिल जिगर का अभ्यास है, दुनिया भूलने का अभ्यास है। अगर योग का अभ्यास हो तो अनेक प्रकार के प्रश्नों का जवाब मिल जाएगा। ये सब्जेक्ट जितनी जो पावरफुल बना सके बनाओ। योग की मस्ती चढ़ी रहे तो कमाई ही कमाई है। जिसको मुरली से प्रीत नहीं, योग से लगन नहीं, वह कोई सेवा भी लगन से नहीं कर सकते। कोई कोई कहते हैं मैं रोज मुरली नहीं सुनती हूँ, नींद आ जाती है, नौकरी पर जाना होता है। मैं कहती, दादी कहती मैं उनको कहती हूँ ये मेरे बाबा की इंसल्ट है। बाबा सागर मुझे रतन देने आता है और मैं कहती हूँ मैं रोज़ क्लास नहीं करती, बाकी तो जिंदा ही किस लिए हो। जब आत्मा को जो चाहिए वो नहीं दे रहे तो दादी कहती है फिर जीवन में जीने का फ़ायदा ही क्या है। खुद भगवान आया है हमें ताकत देने, शक्ति देने, ज्ञान श्रृंगार करने, और हम कहते हैं हमारे पास समय नहीं है। जो बाबा की मुरली का कदर नहीं करते वो ब्रह्मा कुमार कुमारी नहीं। क्लास ना करना ये श्रीमत की पहली अवज्ञा है। पंद्रह मिनट भोजन खाते हैं और बाबा की मुरली नहीं सुनते। मैं उन्हें ब्रह्मा कुमार कुमारी नहीं समझती। दादी क्या कह रही है, भोजन करने के लिए पंद्रह मिनट टाइम निकाल सकते, कई बार आधा आधा घंटा भी बैठ जाते हैं भोजन पे, लेकिन मुरली सुनने का समय नहीं। तो दादी कहती मैं उन्हें ब्रह्मा कुमार कुमारी नहीं समझती हूँ। हमारी तीसरी सब्जेक्ट है दैवी गुण। कोई कहते हैं मेरे में ये कड़ा संस्कार है, मुझे ये शब्द सुनते ही शौक लगता है। ये भी कोई जवाब है?
मेरे स्वभाव में मेरा मूड ऑफ का स्वभाव है, ईर्ष्या का संस्कार है, देह अभिमान है, थोड़ा जोश है, थोड़ा मोह है, पता नहीं क्या क्या बोलते हैं। मैं पूछती हूँ, क्या यही प्रसाद मैं भगवान को चढ़ाती हूँ? इन स्वभावों की भेंट चढ़ाई खत्म हुए, बार बार यही भेंट चढ़ाते, क्या इनको अपने पास रखने से सुख शांति मिलेगी? तो देखना है, हमारी तीसरी सब्जेक्ट दैवी संस्कारों वाली बनी है। इतना परिवर्तन आया है जो मैं उससे भी अपनी संपन्न मार्क्स लूं। दैवी गुणों की सब्जेक्ट में भी मुझे फुल मार्क्स मिले, ऐसा बाबा दादी के परिवर्तन आया है। चौथी सब्जेक्ट है सेवा। तो हमें खुद के लिए जीना है या विश्व कल्याण के लिए जीना है? जब सेवा के क्षेत्र में आए हैं तो सेवा माना क्या है? औरों के लिए, है ना? तो दादी याद दिलाती है, खुद के लिए जीते हैं या विश्व कल्याण के लिए? कोई सोशल वर्कर होते हैं जो कितनी लगन से सेवा करते हैं, अपना तन मन धन सब सेवा में लगा देते। जब वह इतना सेवा में दे सकते हैं तो क्या हम अपना श्वास श्वास सेवा में सफल नहीं कर सकते? पूछ रही है दादी, क्या खुद के लिए श्वास है या बाबा की सेवा के लिए, विश्व कल्याण के लिए है? ये संकल्प, ये श्वास, यह समय, यह संपत्ति, यह जीना मेरा, मेरे बाबा की सेवा के लिए है। जो इस सेवा में अपने आप का त्याग करता है वही महान बनता है। बाबा की सेवा में ही हमारी मौज है। मेरा भोजन है बाबा की सेवा, मेरा सेकंड सेकंड संकल्प श्वास है सेवा। हमारा स्लोगन है त्याग, तपस्या और सेवा। त्याग से हमारा भाग्य बनता है, तपस्या हमें कर्मातीत बनाएगी और सेवा से भविष्य ऊंच पद मिलेगा। तो हे वरदानी आत्माएं, अब खूब अच्छी तरह से सोचो, मंथन करो और मधुबन वरदान भूमि में परिवर्तन होकर जाओ। दादी कहती अच्छी तरह अपने आप को देखो, चेक करो गहराई में, चारों ही सब्जेक्ट में मेरे संपूर्ण मार्क्स मुझे प्राप्त होंगे या हर तीन सब्जेक्ट ठीक है, एक में कमी है, या एक दो ठीक है, एक दो ठीक नहीं है, है ना। पास विद ऑनर कब कहलाएंगे? जब चारों सब्जेक्ट में फुल मार्क्स मिलेंगे। तो ये दादी ने हमें बहुत अच्छी तरह परिवर्तन करने के लिए हमें इशारे दिए और दादी जी की जो स्मृति का ये दिवस है उसकी सच्ची श्रद्धांजलि यही है कि हम दादी की कही शिक्षाओं को अपने जीवन में उतारें। अच्छा, ओम शांति।